बात करते हैं बजट की। आज यूपी की योगी सरकार अपना बजट पेश करने जा रही है। वित्त मंत्री सुरेश खन्ना आज सुबह 11 बजे बजट पेश करेंगे और इस बजट में सरकार कई घोषणाओं का ऐलान कर सकती है। चुनावी साल होने के चलते ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि बजट में सरकार प्रदेश की जनता को बड़ा तोहफा देने की कोशिश करेगी और इस बार का बजट पिछली बार से 12% ज्यादा बड़ा बताया जा रहा है। इस बार का बजट 7.5 लाख करोड़ से ज्यादा रहने की उम्मीद है। तो आज बजट पेश करने वाली है सरकार और बताया जा रहा है काफी कुछ रहने वाला है। सरकार इस बार का जो बजट है उसमें पिछले बार की अपेक्षा इस बार ज्यादा यहां पर बजट रहेगा। पिछली बार 7.5 लाख करोड़ से ज्यादा रहने की इस बार उम्मीद बताई जा रही है। तो योगी सरकार आज विधानमंडल में अपना बजट पेश करेगी। इस बार का बजट पिछले साल की तुलना में ज्यादा राशि का होने की संभावना है। उम्मीद जताई जा रही है कि इस बार योगी सरकार 7,65,000 करोड़ का बजट पेश करेगी।
यूपी विधानमंडल में योगी सरकार तीसरा बजट पेश करने वाली है। योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल का ये तीसरा बजट होगा, जिसे सूबे के वित्त मंत्री सुरेश खन्ना पेश करेंगे।
माननीय योगी जी की धारणा रही है कि हर स्तर पर कल्याण हो और जन भावनाओं के अनुरूप ही बजट बनाया जाए। इसके अनुरूप ही उन्होंने खास तौर से इस बात पर जोर दिया है कि हमारे प्रायोरिटी सेक्टर महिला, युवा, किसान और ख़ास तौर से गरीबों के प्रति समर्पित रहा है।
चुनावी साल में आ रहे इस बजट में किसानों, युवाओं और महिलाओं को लेकर कुछ खास घोषणाएं हो सकती हैं। पिछले साल योगी सरकार ने 6,90,000 करोड़ का बजट पेश किया था। इस बार बजट में 75,000 करोड़ बढ़ोतरी की संभावना है। योगी सरकार इस बार 7,65,000 करोड़ का बजट पेश कर सकती है।
योगी सरकार में फाइनेंशियल डिसिप्लिन मेंटेन किया गया है। ये प्राथमिकताएं हैं खास तौर से कानून व्यवस्था को मजबूत करना, लॉ एंड ऑर्डर हर प्रकार से चुस्त दुरुस्त रखना और विकास का पहिया तेजी से घूमना, ये विशेष रूप से इसके ऊपर ध्यान दिया गया है कि जितना तेजी से विकास का पहिया घूमेगा उतनी जल्दी ये प्रदेश सर्वोत्तम प्रदेश की तरफ बढ़ेगा। आज हम एक प्रोग्रेसिव प्रदेश के रूप में जाने जाते हैं देश और दुनिया में।
बजट पेश होने के बाद ये सत्र 12 फरवरी तक चलने वाला है। 6 फरवरी और 7 फरवरी को राज्यपाल के अभिभाषण पर सदन में चर्चा होगी। वहीं 8 फरवरी को वित्त वर्ष 24-25 के आय व्यय पर चर्चा होगी। 10 और 12 फरवरी को आय व्यय पर चर्चा के साथ अनुदान की मांगों पर विचार किया जाएगा। लोकसभा चुनाव नजदीक है, ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि योगी सरकार के इस बजट में यूपी को साधने की पूरी तैयारी होगी। Bureau report, Zee Media.